Thank you.
Thank you very much, sir.
Shri Ram Nath Thakur ji,
धन्यवाद उपसभापति महोदय, आपने मुझे वित्तीय वर्ष
आप बैठ के भी बोल सकते हैं ठाकुर साहब।
वित्तीय वर्ष 22 और 23 पर बोलने के लिए समय दिया, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ और शुरू करता हूँ। मैं बजट के पक्ष में बोलने के लिए खड़ा हुआ। भारत सरकार ने पंजाब से बंगाल भाया गया बिहार 1600 एकड़ जमीन सिलेक्ट किया है, जिसमें उद्योग के लिए इन्होंने प्रोविजन किया है। यह अगर काम इस वित्तीय वर्ष में शुरू हो जाता है तो बिहार जो बेरोजगार है, उद्योग धंधे नहीं हैं, उद्योग धंधे लगने के बाद लोगों को जागृति पैदा होगी और उद्योग धंधे बढ़ेंगे, मैन्युफैक्चरिंग होगा, बड़े उद्योगों के साथ छोटे-छोटे उद्योग भी लगने शुरू हो जाएँगे, तो इसमें बिहार की प्रगति और उन्नति होगी। इसलिए हम भारत सरकार को इसके लिए बधाई देना चाहते हैं। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, बिहार में कृषि, कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन, सब्जी उत्पादन, फल उत्पादन, मसाला उत्पादन की अपार संभावनाएँ हैं। उत्तम कोटि के मखान बिहार के दरभंगा जिले में, में होता है। इस व्यवसाय को सुदृढ़ करने के लिए केंद्र सरकार को कदम उठाना चाहिए। मुजफ्फरपुर की शाही लीची उस संबंधित उत्तर बिहार में लगना चाहिए उद्योग के रूप में। प्रत्येक जिले में फूड प्रोसेसिंग की व्यवस्था होनी चाहिए और रोज, इससे रोजगार मिलेगा। सम-, समस्तीपुर जिला में, बिहार के समस्तीपुर जिला में तंबाकू हल्दी का उत्पादन होता है, इससे भी मसाले के रूप में कारखाना लगना चाहिए। बिहार में बहुत बड़ा अंतरराष्ट्रीय सीमा है। हमारे रक्षा के क्षेत्र में बिहार में रक्षा गलियारा की निर्माण कराया जाए, जिससे रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भर बिहार को लाभ हो। केंद्र को हम, केंद्र सरकार को हम धन्यवाद देते हैं कि इन्होंने नदियों को जोड़ने का कार्यक्रम शुरू किया है। बिहार में, उत्तर बिहार में के 28 जिले नेपाल के कारण बाढ़ ग्रसित होता है, जबकि दक्षिण बिहार में 10 जिले सूखाग्रस्त होते हैं। बिहार की सरकार ने उत्तर बिहार की नदियों को दक्षिण बिहार से जोड़ने का प्रोजेक्ट बनाया है, उस पर प्राथमिकता देने का काम भारत सरकार करे, जिससे बिहार आर्थिक गतिविधि बढ़ सके। पांचवी बात मैं कहना चाहता हूं कि जातीय गणना भारत सरकार को कराना चाहिए। इससे छोटी-छोटी जातियों की क्या समस्या है, उसका क्या रूप है, इसको जातीय गणना कराना चाहिए और इसे भारत सरकार को इस बजट में लाना चाहिए। ये मेरी मांग है। दूसरी मांग है कि 22-23 के विजय बजट में 25,000 किलोमीटर हाई नेशनल वे सड़क और नेशनल हाईवे बनाने का आ, काम शुरू किया है। बिहार में कहाँ किस किस जिले में ये प्रोजेक्ट शुरू होगा, इसकी हम आ, भारत सरकार से मांग करते हैं। भारत सरकार ने हवाई अड्डा को भी विकसित करने का काम शुरू किया है, तो बिहार में किन किन हवाई अड्डों के लिए इन्होंने मांग रखा है, किन किन जिलों को सिलेक्ट किया है, इसकी भी हम मांग करते हैं कि हम बिहार में हवाई अड्डा को बनना चाहिए और जिस जिले में हवाई अड्डा नहीं है उस जिले को भी इसको शामिल करना चाहिए। ये हमारी मांग है। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं उपसभापति महोदय कि अदालत में 76% विचाराधीन कैदी पड़े हुए हैं, वर्षों से पड़े हुए हैं। तो इस वित्तीय वर्ष में, इस वित्तीय बजट में कहीं भी उसे छोड़ने का या धारा को कम करके इन जिनकी उम्र 60 बरस, 65 बरस, 70 बरस, 80 बरस हो गए हैं, उसको छोड़ने के लिए इस वित्तीय बजट में प्रावधान होना चाहिए। रेलवे का जो बजट में आया है, इसमें 400 नई वंदे भारत ट्रेन चलाने की बात कही गई है। हम मांग करते हैं कि इस 400 नई वंदे भारत ट्रेन चलने में बिहार में कौन-कौन से ट्रेन दिए गए हैं, बिहार को कौन-कौन से सुविधा दी गई है रेल का, इसका भी इस वित्तीय वर्ष में देना चाहिए। और मैं वर्षों से कई बार से मांग कर रहा हूं कि जहां ओवरब्रिज की जरूरत है वहां ओवरब्रिज बनना चाहिए और जहां नई ट्रेन खोलनी चाहिए बिहार से दिल्ली के लिए, मद्रास के लिए, बॉम्बे के लिए, वहाँ से करना चाहिए। ये हमारे वर्षों से मांग होती आ रही है। हम आ, हम नई चीज, नई बात एक कहना चाहते हैं कि नई बात कहना चाहते हैं कि ये
जी, आप समाप्त कीजिए।
बस बस वो हो गया, हो गया सर। ये हम कहना चाहते हैं कि किसानों की स्थिति बहुत दयनीय है, किसानों की स्थिति बहुत दयनीय है और प्रकृति की भी मार पड़ रही है। आपने इस वित्तीय वर्ष में मनरेगा का कम कर दिया है, पैसा कम कर दिया है। तो मनरेगा जहां जहां लोगों को, किसानों को, मजदूरों को फायदा होना चाहिए, इसमें मनरेगा का पैसा बढ़ना चाहिए और गरीबों के लिए इसमें रोजगार मिलना चाहिए। तो किसी रचनाकार ने कहा है, है पेट जहां खाली नर का, उस घर में दीप जलेगा क्या, जब घास न कोई देता है तो बूढ़ा बैल चलेगा क्या।
धन्यवाद, धन्यवाद,
मैं मैं अंतिम बात, अंतिम बात कहकर अपनी बात समाप्त करना चाहता हूं कि सर, 21 में 2021 में नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई है। उस रिपोर्ट में चार प्रदेश सबसे पिछड़े हैं। मध्य प्रदेश है, झारखंड है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है। तो नीति आयोग के रिपोर्ट के अनुसार इसको विशेष दर्जे की मांग होनी चाहिए और विशेष दर्जा भारत सरकार को देना चाहिए। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, आरजू करना चाहता हूं कि मेरी बातों को भारत सरकार सुने और बिहार को विशेष राज्य दर्जा देने का काम करे। इन्हीं चंद शब्दों के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं।
धन्यवाद। श्री एम V Shreyams Kumar, Shri M V Shreyams Kumar.
जय हिंद, जय भारत।